Hello dear students, a very welcome back in Desi Kaksha. और आप लोग कैसे हैं डियर स्टूडेंट्स? I think आप बहुत ही मस्त होंगे और स्वस्थ होंगे, है ना डियर? तो देखिए यार, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं प्रॉफिट और लॉस का चैप्टर। ओके, प्रॉफिट और लॉस का ये जो चैप्टर है डियर, ये बहुत ही प्यारा चैप्टर है और इससे क्वेश्चन हर साल ज़रूर से ज़रूर पूछे जाते हैं। ओके, तो आप लोगों को क्या करना है, इसके सारे कॉन्सेप्ट बिल्कुल अच्छे से आपको समझने हैं और इसके साथ मैं आज आपके 2021 से लेकर 2010 तक के सारे क्वेश्चंस को मैं आपके लिए लेकर आया हूं डियर। अगर ये क्वेश्चन आप कर लेते हैं तो डेफिनेटली आपको इतना आइडिया आ जाएगा कि आपसे प्रॉफिट और लॉस में कोई गलती होगी, होगी ही नहीं। ओके डियर, तो चलिए हम लोग क्या करते हैं, हम लोग क्वेश्चंस के थ्रू ही अपने कॉन्सेप्ट को बिल्ड करेंगे। ओके, यानी कि इसको हम लोग बेसिकली कह सकते हैं सी टी क्यू, यानी कॉन्सेप्ट थ्रू क्वेश्चंस, यानी कि हम लोग अपने कॉन्सेप्ट को ज़बरदस्त करेंगे, वो भी किसके थ्रू, वो भी क्वेश्चंस के थ्रू। तो चलो हम लोग ज़्यादा टाइम न लॉस करते हुए आ जाते हैं अपने सबसे पहले क्वेश्चन पे। ओके, अगर आप देख, अगर आप ध्यान से देख रहे हो डियर, तो आपको ये दिख रहा होगा कि ये जो क्वेश्चन है ये 2021 का क्वेश्चन है, यानी कि 2021 की परीक्षा में ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। ओके, क्वेश्चन को सबसे पहले आप ध्यान से पढ़िए, पढ़ने के बाद आप अपना बेस्ट ट्राई करिए और इसी क्वेश्चन में हम इससे रिलेटेड सारे फार्मूले, सारे कॉन्सेप्ट सीख लेंगे। ओके बच्चा पार्टी, चलो। एक वस्तु सात हज़ार पाँच सौ रुपये में खरीदी जाती है और आठ हज़ार चार सौ रुपये में बेची जाती है, तो प्रतिशत लाभ बताओ। तो देखो ये क्वेश्चन तो है बहुत सिंपल सा, लेकिन इस क्वेश्चन के माध्यम से हमको कुछ कॉन्सेप्ट सीखने हैं। सबसे पहला कॉन्सेप्ट जो है डियर, वो आपके लिए ये रहेगा कि सबसे पहली चीज़ आप ये जानिए कि क्रय मूल्य किसे कहते हैं। क्या क्रय मूल्य किसे कहते हैं? तो वो मूल्य जिस पर कोई वस्तु खरीदी जाती है, क्या की जाती है? खरीदी जाती है। ओके, कोई भी वस्तु जिस मूल्य पर खरीदी जाती हो, खरीदी जाती है, उसको हम लोग क्या कहते हैं? उसको हम लोग कहते हैं क्रय मूल्य। और उसके बाद विक्रय मूल्य क्या होता है डियर? विक्रय मूल्य क्या होता है? ये जो विक्रय मूल्य होता है ये होता है कि जिस पर कोई वस्तु बेची जाती हो, जिस पर कोई वस्तु बेची जाती है।
बेची जाती है। तो जो खरीदी जाती है उसको क्रय मूल्य और जो बेची जाती है उसको विक्रय मूल्य, यानी कि क्रय मूल्य को हम लोग कॉस्ट प्राइस भी कहते हैं, जिसको लोग सी पी सी पी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सी पी बोलते हैं। और विक्रय मूल्य को हम लोग सेलिंग प्राइस भी बोलते हैं। क्या कहते हैं? सेलिंग प्राइस, जिसको हम लोग एस पी भी कहते हैं। अब देखो बात आती है लाभ की। किसकी बात आती है डियर? लाभ की। तो लाभ किसे कहेंगे भाई? आप इतने बड़े है ना, इतने बड़े तो यार आप हो गए हो कि आप इतना जानते हो कि अगर कोई भी चीज़ ज़्यादा में बेची जाए और कम में खरीदी जाए, यानी कम में खरीद कर ज़्यादा में बेची जाए, तो क्या होता है वहाँ पे? वहाँ पे आपका लाभ होता है। यानी कि लाभ इज इक्वल टू क्या होगा? विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य। यानी यहाँ से आपको एक फार्मूला मिल गया, किसका? लाभ का, कि लाभ बराबर क्या होता है? विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य। अब बात ये आती है अगली कि भैया प्रतिशत लाभ किसे कहते हैं? प्रतिशत लाभ का फार्मूला क्या होता है? तो प्रतिशत लाभ का फार्मूला होता है लाभ गुणे सौ, ये गुणे का निशान है यहाँ पे बीच में, तो लाभ गुणे सौ बटे क्रय मूल्य, क्या अपान में क्रय मूल्य। यानी अगर कोई बच्चा इंग्लिश मीडियम का हो तो आप यहाँ पे profit, profit into hundred upon क्रय मूल्य को क्या कहते हैं? कॉस्ट प्राइस, यानी कि सीपी। ओके, तो ये हो जाएगा आपका परसेंटेज प्रॉफिट, परसेंटेज प्रॉफिट। तो परसेंटेज प्रॉफिट का ये फार्मूला आ गया। अच्छा, इतना स-, इतना काम हमको वैसे करना नहीं था, ये क्वेश्चन सारे बच्चों ने अब तक लगा लिया होगा मेरे ख्याल से, लेकिन इतना कॉन्सेप्ट हमको इस वाले क्वेश्चन से सीखने को मिला है। तो चलो देखो, एक वस्तु सात हज़ार पाँच सौ रुपये में खरीदी गई और आठ हज़ार चार सौ रुपये में बेची गई। यानी अगर हम आपसे ये पूछे कि इसका क्रय मूल्य कितना है, तो क्रय मूल्य इसका कितना है? सात हज़ार पाँच सौ। विक्रय मूल्य कितना है? आठ हज़ार चार सौ। तो भाई लाभ होगा, लाभ कितने का होगा? विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य, यानी आठ हज़ार चार सौ माइनस सात हज़ार पाँच सौ। तो देखो जीरो जीरो चौदह में से पाँच गया नौ, और यहाँ पे जीरो हो जाएगा, यानी कि नौ सौ रुपये का क्या हुआ? नौ सौ रुपये का फायदा हुआ, लाभ हुआ। अब आप प्रतिशत लाभ निकाल लीजिए, तो प्रतिशत लाभ बराबर क्या होगा? लाभ गुणे सौ, यानी नौ सौ गुणे सौ बटा, यानी कि आपान में क्रय मूल्य, क्रय मूल्य कितना था? सात हज़ार पाँच सौ, सात हज़ार पाँच सौ। तो ये गया, ये गया, ये गया, ये गया। अब कितने से कटेगा? चलो पाँच से काट देते हैं ना, पाँच से पहले तीन से काट दो, या तीन पच्चीस पंद्रह छक्का नब्बे, पंद्रह से काट दो ना, पंद्रह छक्का नब्बे और पंद्रह पचे पचहत्तर, पाँच से फिर काट दो तो आ जाएगा क्या? बारह प्रतिशत। कितना आ जाएगा डियर? बारह प्रतिशत। तो यही बारह प्रतिशत आपका क्या हो गया? बारह प्रतिशत आपका लाभ हो गया। तो देखो बात ये नहीं है कि ये क्वेश्चन कल को आएगा कि नहीं आएगा, बात ये है कि ये क्वेश्चन आपको क्या सिखा के जा रहा है, ठीक है। तो आपने इस क्वेश्चन से क्या सीखा? आपने इस क्वेश्चन से ये सीखा डियर कि जितने में कोई वस्तु खरीदी जाती है उसको क्रय मूल्य कहते हैं, जितने में कोई वस्तु बेची जाती है उसको विक्रय मूल्य कहते हैं। अगर विक्रय मूल्य ज़्यादा होता है, क्रय मूल्य कम होता है तो वहाँ पे लाभ होता है, यानी कि लाभ बराबर विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य, है ना, विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य। वहीं पे जब आप प्रतिशत लाभ निकालते हैं तो प्रतिशत लाभ बराबर क्या होता है? प्रतिशत लाभ बराबर होता है लाभ गुणे सौ बटे क्रय मूल्य। यानी कि ये क्वेश्चन अब हमसे तो बिल्कुल गलत होने वाला नहीं है, यानी कि आज के बाद अगर ऐसा कोई भी क्वेश्चन आएगा तो वो हमसे बिल्कुल सही हो जाएगा। ओके, तो चलो बच्चा पार्टी, मेरे ख्याल से ये क्वेश्चन आपको ज़बरदस्त लगा होगा। आपको ये क्वेश्चन कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताइए। और अब हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे। ओके चलो, हाँ तो बच्चा पार्टी अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। आप इसको सबसे पहले प्यार से पढ़िए और पढ़ने के बाद हम लोग देखते हैं कि ये क्वेश्चन हमको क्या सिखा के जाएगा और कौन-कौन से कॉन्सेप्ट हमको आ जाएंगे इस क्वेश्चन से। चलो देखते हैं। देखो सबसे पहले क्वेश्चन को पढ़ो। क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्वेश्चन कह रहा है कि एक रेडियो को, एक रेडियो को उसके अंकित मूल्य के तीन बटा चार में खरीदता है। एक रेडियो को उसके अंकित मूल्य के तीन बटे चार में खरीदता है। ए, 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 ठीक है, ए में यानी कि एक कोई आदमी है या कोई भी है, तो ए क्या कर रहा है कि ए एक रेडियो को उसके अंकित मूल्य के तीन बटा चार में खरीदता है तथा इसे अंकित मूल्य से बीस प्रतिशत अधिक पर बेच देता है। ए को प्रतिशत लाभ क्या है? तो देखो ए को कितना है ना, ए का प्रतिशत लाभ क्या है। तो देखो ये क्वेश्चन जब भी आपके सामने आएगा, अगर आप छोटे बच्चे हो तो आपको एक चीज़ आपको परेशान कर सकती है और वो है कि भैया अंकित मूल्य किसे कहते हैं? क्या अंकित, अंकित मूल्य किसे कहते हैं? तो सुनो बच्चा पार्टी, जैसे जब आप कोई कुरकुरे की पैकेट लेने जाते हो या कोई बिस्किट खरीदने जाते हो या आप कोई खिलौना खरीदने जाते हो, ठीक है, तो उस पैकेट पे जो दाम लिखा होता है, ठीक है ना, उस पैकेट पे जो पैसा लिखा होता है, जहाँ पे लिखा नहीं तो एमआरपी करके, एमआरपी करके लिखा नहीं रहता, तो उसी को कहते हैं अंकित मूल्य, ठीक है, या प्रिंट रेट कहते हैं। प्रिंट रेट क्या बोलते हैं? अंकित मूल्य को कहते हैं प्रिंट, प्रिंट रेट बोलते हैं। तो भाई ए ने क्या किया, एक रेडियो को उसके अंकित मूल्य का, अच्छा तो अंकित मूल्य आपको समझ में आ गया, यानी कि ऐसा मूल्य जो पैकेट पे लिखा होता है, किसी भी वस्तु के पैकेट पे जो जो मूल्य लिखा होता है उसको हम लोग प्रिंट रेट या अंकित मूल्य कहते हैं। ओके बच्चा पार्टी, तो मेरे ख्याल से आपको समझ में आया होगा। तब अब क्या हुआ कि जो ए था, ए ने क्या किया, ए गया और वो अंकित मूल्य के तीन बटे चार में खरीद लिया। अच्छा, अब ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आप क्या करिए, सुनिए, हम आपको बहुत ही अच्छा आइडिया बता रहे हैं। आप सबसे पहले ये मान लीजिए कि अंकित मूल्य उसका सौ रुपये था। कितना था? मान लीजिए कि उसका अंकित मूल्य सौ रुपये था। अब जब ए गया, ए ने क्या किया, अंकित मूल्य का तीन बटे चार में उसको खरीदा, यानी कि अगर हम लोग सौ का, अगर हम लोग सौ का तीन बटे चार निकाल लें तो देखो कितना हो गया, चार एक नम चार और चार पच्चीस, ठीक है, पच्चीस तिया पचहत्तर रुपये, यानी कि उसने पचहत्तर रुपये में खरीदा। कितने में खरीदा? पचहत्तर रुपये में खरीदा। और अंकित मूल्य कितना था? अंकित मूल्य हमने मान लिया है कि अंकित मूल्य भाई मान लो सौ रुपये था, तो उसने क्या किया, तीन बटे चार में ही खरीद लिया। अब देखो, इसे अंकित मूल्य से 20% अधिक पर बेच दिया। अब अंकित मूल्य कितना था? सौ रुपये था। 20% अधिक में बेच दिया, यानी कि 20% जब आप इसका निकालेंगे तो किसी भी चीज़ का प्रतिशत निकालने के लिए क्या किया जाता है, सौ गुणे प्राप्तांक बटे पूर्णांक, यानी कि सौ गुणे बीस बटे सौ, तो सौ सौ चला गया, आ गया बीस, तो यानी कि 20% अधिक, अधिक का मतलब सौ में इसको जोड़ दो, तो सौ में जब बीस जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा, एक सौ बीस रुपये में। इसका मतलब ये हो गया कि उसने कितने में खरीदा, उसने खरीदा तो पचहत्तर रुपये में, लेकिन बेचा कितने में, बेचा कितने में, एक सौ बीस रुपये में। तो भाई लाभ हुआ ना उसको। तो लाभ बराबर क्या होता है बताइए तो, लाभ बराबर क्या होता है? लाभ बराबर होता है विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य। तो विक्रय मूल्य कितना, एक सौ बीस, क्रय मूल्य कितना, पचहत्तर। तो देखो कितने का लाभ हो गया, यहाँ पे पाँच आ गया और ग्यारह में से पाँच गया, ग्यारह में से सात गया पाँच, यानी पचपन रुपए का उसने फायदा मार दिया। कितने का? पचपन। पचपन सही है क्या? अरे भाई यहाँ से पाँच, ग्यारह, सात, चार, ग्यारह, पैंतालीस रुपए का। कितने का? पैंतालीस रुपए का। पैंतालीस रुपए का उसने फायदा मार दिया। अब ये देख लो कि भाई प्रतिशत लाभ इसका कितना हुआ। अब देखो प्रतिशत लाभ, तो भाई प्रतिशत लाभ निकालने के लिए क्या किया जाता है, सौ गुणे लाभ यानी कि पैंतालीस बटे क्रय मूल्य, क्रय मूल्य कितना था, पचहत्तर रुपये। चलो अब क्या करेंगे, पच्चीस से काट दो, पच्चीस तिया पचहत्तर, पच्चीस चौके सौ, तीन इक्यानवे तीन और पंद्रह तिया पैंतालीस, यानी कि पंद्रह चौके साठ प्रतिशत का उसको लाभ हो गया। तो साठ प्रतिशत का लाभ यानी कि सी वाला आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ओके बच्चा पार्टी, तो देखो यार ऐसा ज़रूरी नहीं है कि ये क्वेश्चन आ ही जाएगा, लेकिन हाँ ऐसे क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। ओके, बिल्कुल यही क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, लेकिन ऐसा क्वेश्चन आपसे कल को पूछा जा सकता है, यानी यही तो नहीं लेकिन ऐसा पूछा जा सकता है। ओके, तो हमको ऐसे क्वेश्चंस के लिए हमेशा तैयार रहना है और ऐसे ही हम लोग ज़बरदस्त करते रहेंगे। तो ये क्वेश्चन भी आपको कैसा लगा, आपने पहले कर लिया था या नहीं कर पाए थे, आप कमेंट करके बताइए। ऐसे ही अगर हम लोगों का कांटेक्ट बना रहता है, अगर हम लोगों की बातचीत होती रहती है, तो ऐसे ही हम लोग ज़बरदस्त क्वेश्चन सॉल्व करते रहेंगे। ओके बच्चा पार्टी, तो चलो क्या करते हैं, अब हम लोग लेते हैं अगला क्वेश्चन। ओके चलो, हाँ तो बच्चा पार्टी आपके स्क्रीन पे अगला क्वेश्चन आ चुका है। अब अगर आप ध्यान से देख पा रहे हो तो ये क्वेश्चन जो है डियर, ये 2020 का क्वेश्चन है जो आपसे पूछा गया था। ओके, अब देखो क्या कह रहा है कि अमित ने एक मेज बारह सौ रुपये में खरीदी और इसकी मरम्मत पर दो सौ रुपये व्यय किए। उसने फिर इसको सोलह सौ अस्सी रुपये में बेच दिया। अमित का प्रतिशत लाभ अथवा हानि बताइए। तो देखो ध्यान से, एक बात आप याद रखना डियर कि आपने ये जाना कि क्रय मूल्य किसे कहते हैं। आप सबको पता है ना कि क्रय मूल्य किसे कहते हैं। तो क्रय मूल्य किसे कहते हैं भाई, जितने में वो चीज़ खरीदी गई हो, जितने में वो चीज़ खरीदी गई हो, बोलो हाँ या ना। तो जितने में वो चीज़ खरीदी गई हो उसको तो क्रय मूल्य कहते ही कहते हैं। लेकिन एक बात याद रखिएगा कि जब आप एक बात याद रखिएगा कि जब आप कोई भी, जब आप कोई भी चीज़ खरीदे हों और ख़रीदने के बाद उस पर अपना ही पैसा फिर से खर्च किए हों, ओके, तो उसको भी क्रय मूल्य में ही जोड़ा जाता है। तो इसका मतलब भैया ये हुआ कि इसने बारह सौ रुपये में यार ख़रीदी थी और उसके बाद दो सौ रुपये उसकी मरम्मत पे खर्चा किया। इसका मतलब ये हो गया कि इसका वास्तविक क्रय मूल्य कितना हो गया, इसका वास्तविक क्रय मूल्य जो हो गया डियर वो बारह सौ और प्लस का जो दो सौ रुपये उसने और पे किया, यानी कि चौदह सौ रुपये हो गया। कितना हो गया, चौदह सौ रुपये हो गया। और फिर देखो उसने सोलह सौ अस्सी रुपये में बेच दी। कितने में बेच दी बोलो जल्दी से, कितने में बेच दी, सोलह सौ अस्सी रुपये में बेच दी। तो भाई ये बताओ कि चौदह सौ रुपये क्रय मूल्य था और बेच दिया यानी कि विक्रय मूल्य उसका सोलह सौ अस्सी रुपये है। तो हमें ये बताओ कि विक्रय मूल्य ज़्यादा है कि क्रय मूल्य ज़्यादा है, ये बताओ। तो भैया यहाँ पे तो विक्रय मूल्य ज़्यादा है। अगर विक्रय मूल्य ज़्यादा है तो क्या होगा, तो वहाँ पे लाभ होगा। अगर लाभ आपको पता चल जाए तो आप प्रतिशत लाभ भी तो निकालेंगे। तो चलो बात जल्दी से बताओ, लाभ बराबर क्या होता है? लाभ बराबर होता है विक्रय मूल्य यानी कि सोलह सौ अस्सी माइनस का क्रय मूल्य यानी कि चौदह सौ, घटा दो जीरो आठ दो यानी कि दो सौ अस्सी रुपये का उसने फायदा जमा लिया। तो भाई अब लाभ तो आपको पता चल गया, तो आप प्रतिशत लाभ भी निकाल लो। तो प्रतिशत लाभ बराबर प्रतिशत लाभ बराबर लाभ यानी 280 गुणे सौ बटे क्रय मूल्य। क्रय मूल्य में कितना है? क्रय मूल्य में 1400 लिखिएगा, ध्यान दीजिएगा, 1400 लिख दीजिए यहाँ पे। तो ये गया, ये गया, ये गया, ये गया, चौदह एक अन्य चौदह, चौदह दूना अट्ठाईस, एक जीरो बढ़ा दीजिए, यानी कि आपका लाभ कितना आ गया? आपका लाभ आ गया बीस प्रतिशत। कितना आ गया? बीस प्रतिशत। देखो कोई ऑप्शन मिल रहा है क्या? हाँ, सी वाला ऑप्शन आपका मिल रहा है। ओके, तो देखो अब फिर से मैं वही बात कह रहा हूँ कि ज़रूरी नहीं है कि ये क्वेश्चन आपसे पूछा ही जाएगा, लेकिन ऐसा क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। अब ऐसा क्वेश्चन का मतलब क्या हुआ भैया? ऐसा क्वेश्चन का मतलब ये हुआ कि ऐसे क्वेश्चंस जिसमें कोई व्यक्ति कोई सामान खरीदता हो और फिर उसकी मरम्मत, मरम्मत का मतलब ये होता है कि जैसे मान लो तुमने कोई साइकिल खरीदी, ठीक है, और वो साइकिल जो है वो बिगड़ी बिगड़ी सी साइकिल तुमने खरीद ली फ़ायदा देख के कि भाई अरे मान लो कोई साइकिल एक हज़ार में तुम्हें मिल रही थी, लेकिन वो थोड़ा सा बिगड़ैल थी। बिगड़ैल का मतलब वो थोड़ा सा कम सही चलती थी, तो तुमने क्या किया भाई एक हज़ार रुपये की उसको खरीदा और पाँच सौ रुपये लगा के उसको और चमाचम करवा लिया, बिल्कुल, है ना, यानी कि उसको बनवा लिया। तो यानी कि आपको वो साइकिल वास्तव में कितने में पड़ी? एक हज़ार प्लस पंद्रह सौ, यानी पंद्रह सौ में पड़ी। ओके, तो वो जो पंद्रह सौ है वो तुम्हारे लिए क्रय मूल्य है। ओके, ये बात याद रखिएगा कि जो लागत आप लगाते हो वो लागत भी किसमें आती है? यस, वो लागत भी क्रय मूल्य में ही जोड़ी जाती है। ओके बच्चा पार्टी, हाँ, तो याद रखिएगा जो मरम्मत वाले पैसे होते हैं वो भी क्रय मूल्य में ही जोड़े जाते हैं। ओके, हाँ, तो ठीक है, मुझे लगता है कि ये क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से समझ में आया। आपको कैसे समझ में आया आप कमेंट करके हमें बताइए, बताइए, तभी तो हम जान पाएंगे कि आपको मेरी बातें कैसे लगती हैं, क्या आपको समझ में आता है कि नहीं। ओके बच्चा, चलो अब हम लोग क्या करते हैं, अब हम लोग लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ओके, चलो चलो बच्चा पार्टी, तो ये क्वेश्चन भी हम लोगों को बहुत कुछ सिखा के जाने वाला है। ओके, और ये क्वेश्चन अगर आप ध्यान से देख पा रहे हो बच्चा पार्टी, तो ये जवाहर नवोदय विद्यालय की परीक्षा में 2019 में आपसे पूछा गया था। कब? 2019 में। इसका मतलब भैया क्या ये फिर से आ सकता है? बिल्कुल आ सकता है, लेकिन अगर आप बढ़िया से तैयारी किए रहिएगा तभी तो लगा पाइएगा। तो चलिए हम इस क्वेश्चन को बिल्कुल शॉर्ट और सॉलिड मेथड से जानते हैं कि ऐसे क्वेश्चन को कैसे लगाया जाता है। ओके बच्चा पार्टी, चलो तो सबसे पहले क्वेश्चन को यार क्या किया जाता है ना, सबसे पहले क्वेश्चन को बहुत अच्छे से पढ़ा जाता है, क्योंकि जब आप क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ लेते हो ना तो आधे से ज़्यादा क्वेश्चन तो वहीं सॉल्व हो जाता है। ओके चलो आ जाओ।
एक फल विक्रेता एक रुपए में दो की दर से नींबू खरीदता है और तीन रुपए में पाँच की दर से बेचता है, तो उसका लाभ प्रतिशत क्या होगा? तो देखो यार, ऐसे क्वेश्चन में तो लगता है अरे यार एक फल विक्रेता एक रुपए में दो नींबू की दर से खरीदता है और तीन रुपए में पाँच की दर से बेच देता है, तो थोड़ा सा हमको सुन के ना ऐसा लगता है कि यार ये कैसे लगेगा। ओके, तो देखो हम लोगों को क्या करना चाहिए, ऐसे क्वेश्चंस में एक एक नींबू का दाम निकाल लो और एक नींबू देख लो कितने में एक नींबू खरीदे हो और ये देख लो कि एक नींबू कितने में बेच रहे हो, तो उसी एक नींबू के हिसाब से इसका प्रतिशत लाभ या प्रतिशत हानि बता सकते हैं। ओके बच्चा, आओ देखते हैं कैसे निकालते हैं। तो एक रुपए में दो नींबू, यानी कि दो नींबू, दो नींबू कितने में पड़ा आपको? एक रुपए में पड़ा। तो एक नींबू कितने में पड़ेगा? एक नींबू पड़ेगा एक बटा दो रुपए में। एक बटा दो रुपए का क्या मतलब होता है बच्चा? पचास पैसा। कितना? पचास पैसे में पड़ा ना एक, एक नींबू। चलो ठीक है, तो ये तो रहा आपका क्रय मूल्य। क्या रहा ये? क्रय मूल्य, वो भी कितने का? एक नींबू का, एक नींबू का। फिर आओ, पाँच रू, तीन रुपए में पांच नींबू की दर से बेचता है, यानी कि पांच नींबू, पांच नींबू कितने में बेचता है? तीन रुपए में। तो एक नींबू कितने में बेचेगा बताओ? तीन बटा पाँच रुपए में। तो तीन बटा पाँच रुपए का मतलब कितने पैसे हुए ये बताओ? तीन, अच्छा ऐसा करो तुम एक पचास पैसे को ना तुम एक बटा दो रुपया लिख लो, एक बटा दो रुपया ही रहने दो क्योंकि रुपए में करेंगे तो ज़्यादा मजा आएगा। ओके, और यहाँ पे तीन बटे पाँच रुपया, तो ये बताओ तीन बटा पाँच रुपये बड़ा है कि एक बटा दो रुपये बड़ा है? पहले ये बताओ कि तीन रुपये में उसने पाँच की दर से बेच दिया, तो भाई तीन बटा पाँच बड़ा है। तो अब चलो देख लो इसका लाभ कितना हुआ। तो भाई वही बात है ना यार कि लाभ बराबर क्या होता है? विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य। तो विक्रय मूल्य कितना है? तीन बटा पाँच है। कितना है? तीन बटा पाँच माइनस का एक बटा दो कर लो, हो जाएगा ना। तो देखो कितना आएगा, ये आ जाएगा आपका छः माइनस पाँच बटे दस, यानी कि कितना आ गया एक बटा दस रुपये का क्या लाभ, एक बटे दस रुपये का लाभ। तो प्रतिशत लाभ क्या होगा? प्रतिशत लाभ बराबर होता है लाभ यानी कि एक बटा दस गुणे सौ बटा क्रय मूल्य, और क्रय मूल्य कितना था? एक बटा दो। कितना था? एक बटा दो। और तुम जानते हो कि भाई जब बटे का बटे होता है तो बटा कहाँ चला जाता है? बटे का जब बटे होता है तो नीचे वाला ऊपर चला जाता है। तो देखो कितना हो गया, दस दस दामा सौ और दस दूना बीस प्रतिशत, क्या हो गया? बीस प्रतिशत। तो देखो इस क्वेश्चन अब बीस प्रतिशत आ रहा है क्या? ये आ रहा है, देखो डी, डी वाला ऑप्शन अपना बिल्कुल सही है अपना। ओके, तो देखो बात ये नहीं है कि क्वेश्चन आसान था या क्वेश्चन टफ था, बात ये है कि क्वेश्चन को लगाएंगे कैसे। ओके, तो क्वेश्चन को जब भी कभी लगाना हो डियर, आप क्या करिए ऐसे क्वेश्चन में एक फल का, चाहे वो आम दिया गया हो, चाहे वो नींबू दिया गया हो, चाहे वो संतरा दिया गया हो या कोई फल दिया गया हो, सबसे पहले आप एक फल की कीमत निकालेंगे। ओके, और जैसे ही आप एक फल की कीमत निकालेंगे डियर, उसके बाद आपका काम आसान हो जाएगा। तो एक फल का क्रय मूल्य निकाल लो, एक फल का विक्रय मूल्य निकाल लो। अगर लाभ होना होगा तो विक्रय मूल्य ज़्यादा होगा, अगर हानि होनी होगी तो क्रय मूल्य ज़्यादा होगा। बस क्रय मूल्य में से विक्रय मूल्य या विक्रय मूल्य में से क्रय मूल्य घटा करके प्रतिशत लाभ या प्रतिशत हानि आप निकाल सकते हो। ओके, तो अगर मेरी बातें आपको समझ में आ रही हों तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको ये वीडियो लेक्चर्स कैसे लग रहे हैं और भी वीडियो लेक्चर्स आपको कौन से चाहिए वो आप कमेंट कर दिया करो, हम आपको वो वीडियो प्रोवाइड करा देंगे। ओके, तो ऐसे में आपकी मस्त और फ्री ऑफ कॉस्ट में तैयारी चलती रहेगी। ओके, चलो ठीक है, ओके बच्चा पार्टी। अब हम लोग क्या करते हैं, आते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे। ओके चलो, हाँ तो बच्चा पार्टी अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। आप इस क्वेश्चन को बहुत आराम से पढ़िए, बहुत ध्यान से पढ़िए और इसके आंसर देने की पूरी कोशिश करिए। ओके बच्चा चलो, क्या कह रहा है कि एक वस्तु को पाँच सौ रुपये में बेचा गया। क्या किया गया? एक वस्तु को पाँच सौ रुपये में बेचा गया, जिससे एक हानि हुई, जिससे हानि हुई। अगर वह वस्तु सात सौ रुपये में बेची जाती तो दुकानदार को उस हानि का तीन गुना लाभ होता। तो उस वस्तु का लागत मूल्य, लागत मूल्य का मतलब ये होता है बच्चा कि क्रय मूल्य क्या, यानी कि आपको इसका क्या बताना है, आपको इसका क्रय मूल्य बताना है। वैसे मैं आपसे बताऊं कि ये क्वेश्चन 2019 में पूछा भी गया था। ओके, और ये एक कक्षा पाँच के बच्चे के लिए बहुत ही हाई ऑर्डर थिंकिंग वाला क्वेश्चन है, यानी कि अगर ये क्वेश्चन कोई कक्षा पाँच का बच्चा लगाता है तो इसका मतलब वाकई वो भाई सिलेक्शन पाने के काबिल है। ओके, क्योंकि वास्तव में अगर देखा जाए तो ऐसे क्वेश्चन क्लास नाइन्थ या क्लास टेंथ में पूछे जाते हैं यार। नॉर्मल एनसीईआरटी की बुक्स में भी उठा के देखोगे तो ये क्वेश्चन है ना इक्वेशन इन वन वेरिएबल्स के होते हैं, यानी कि एक एक वेरिएबल वाले जो इक्वेशन होते हैं उनके ये क्वेश्चंस होते हैं, एक राशि वाले समीकरण, ठीक है, एक चर राशि वाले समीकरण का। लेकिन ठीक है, क्लास फाइव के बच्चे भी इतना कमज़ोर थोड़ी होते हैं, वो भी बिल्कुल ब्लास्ट होते हैं, क्योंकि नवोदय की तैयारी तो भाई वही करता है जिसमें दम होता है यार, ठीक है। हाँ, दमदार बच्चे ही ये सब तैयारी कर पाते हैं, बाकी वो लल्लू छाप वाले बच्चे थोड़ी ना कर पाते हैं। ओके, तो चलो, मेरे ख्याल से अगर आप ये वीडियो अभी तक देख रहे हैं तो ज़बरदस्त आप में तो यार वो बात है ज़रूर, ज़रूर आप में वो बात है कि आप कुछ ना कुछ तो ज़रूर कर जाएंगे। अब की बार तो आप सिलेक्शन पक्का लेके रहेंगे। तो चलो बच्चा पार्टी, ओके, आओ देखते हैं कि ये क्वेश्चन कह रहा है कि पाँच सौ रुपये में जब बेचा गया तो उसको हानि हुई। तो देखो ऐसा करो कि मान लो, मान लो कि उसका जो क्रय मूल्य है, मान लो कि उसका जो क्रय मूल्य है वो क्रय मूल्य मान लो कितना है, एक्स है, कितना है, एक्स है। अच्छा ये बताओ, अगर क्रय मूल्य एक्स है और बेचा गया कितने में, यानी कि जो उसका विक्रय मूल्य है वो कितना है, पाँच सौ रुपया है, और उसको हानि हो रही है यार। हानि का मतलब अगर हानि होती है तो हानि में हम लोग क्या करते हैं, क्रय मूल्य में से विक्रय मूल्य घटाते हैं कि विक्रय मूल्य में से क्रय मूल्य? यस, क्रय मूल्य में से विक्रय मूल्य घटाते हैं, यानी कि x माइनस पाँच सौ रुपये की उसको क्या हो गई, हानि हो गई। तो एक तो आपको यहाँ से एक जुगाड़ मिल गया। दूसरा देखिए कह रहा कि सात सौ रुपये में बेची जाती है तो उसको हानि का तीन गुना लाभ होता है। अब फिर से उसका विक्रय मूल्य क्या निर्धारित किया गया, फिर से उसका विक्रय मूल्य सात सौ रुपये निर्धारित किया गया। कितना, सात सौ रुपये निर्धारित किया गया। अब जब सात सौ रुपये उसका विक्रय मूल्य निर्धारित किया गया तो उसको लाभ हो गया, वो भी कितना लाभ, जितना हानि हुई थी उसका तीन गुना। इसका मतलब ये हुआ बच्चा कि अब उसको लाभ हुआ, और लाभ कितना हुआ, सबसे पहले तो लाभ कितना हुआ, सात सौ माइनस एक्स का लाभ हुआ। और ये लाभ कितनों के बराबर है, ये लाभ जो हानि हुई थी, हानि कितनी हुई थी, एक्स माइनस पाँच सौ की हानि हुई थी, इसका तीन गुना। ओके, यानी कि इसको तीन गुना मल्टीप्लाई कर दो तब जाके इसके बराबर होगा। अब यही चीज़ सॉल्व कर लो, बस आपकी x की वैल्यू आ जाएगी और वही x की वैल्यू आपका क्रय मूल्य हो जाएगा। तो चलो सॉल्व करते हैं, कितना हो जाएगा, सात सौ minus x is equal to कितना, तीन एक्स माइनस पंद्रह सौ। अरे भाई पाँच तिया पंद्रह, जब तीन से पाँच में गुणा करोगे कितना हो जाएगा, पंद्रह सौ। अब एक काम करो, इस पंद्रह सौ को इधर उठा लाओ और x को इधर भेज दो, तो कितना हो जाएगा, चार एक्स बराबर कितना हो जाएगा, पंद्रह सौ प्लस सात सौ।
यानी कि कितना? बाईस सौ। कितना? बाईस सौ, यानी चार एक्स बराबर बाईस सौ। तो एक्स बराबर एक्स बराबर कितना हो जाएगा? बाईस सौ बटे चार, यानी चार से काटो चार एक अन्य चार, चार पंचे बीस और दो चार पंचे बीस, यानी पाँच सौ पचास रुपये। यानी एक्स की वैल्यू कितनी आई? पाँच सौ पचास रुपये। और यही एक्स क्या था हम लोग का? क्रय मूल्य था। ये क्या था? क्रय मूल्य था, यानी यही हमारा क्या था? लागत मूल्य था। क्या था? लागत मूल्य था। यानी हमारा लागत मूल्य कितना आ गया? ये देखो लागत मूल्य हमसे पूछा जा रहा था, लागत मूल्य कितना आ गया? पाँच सौ पचास रुपये, यानी बी वाला ऑप्शन अपना बिल्कुल करेक्ट है। ओके, तो यार ये क्वेश्चन हमको क्या सिखाता है भैया? ये क्वेश्चन हमको ये सिखाता है बच्चा कि जब कभी भी इस तरीके का क्वेश्चन आए तो आप एक्स मान के लगा लें, और जब भी एक्स मान के आप लगाएंगे तो आपका आराम से पूरा का पूरा समीकरण बन जाएगा, पूरा का पूरा इक्वेशन बन जाएगा। उस इक्वेशन को सॉल्व कर लीजिए। हाँ, बस याद रखिएगा काम वही करना है जो क्वेश्चन कह रहा हो, कभी इधर उधर का काम बिल्कुल नहीं करना। ओके, चलो अब हम लोग क्या करते हैं, अब हम लोग लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ओके बच्चा, चलो। हाँ तो बच्चा पार्टी आपके सामने अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। आइए देखते हैं कि ये क्वेश्चन कैसे सॉल्व होगा और क्या ये क्वेश्चन बहुत सिंपल है क्या। आओ देखते हैं। 2018 का आया हुआ क्वेश्चन है। देखो क्या कहता है ये क्वेश्चन। ये कहता है कि राहुल ने एक पुराना टेलीविज़न तीन हज़ार रुपये में खरीद कर उसकी मरम्मत पर तीन सौ रुपये लगाए। यदि उसने टीवी को पैंतीस सौ रुपये में बेचा तो उसे कितना लाभ हुआ। अब देखो ना, अभी अभी इस तरीके का क्वेश्चन हम लोग करके आ रहे हैं। तो हम आपको बताया ना कि कभी भी अगर आप एक टाइप के क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर लेंगे तो वो क्वेश्चन आपको फ्यूचर में कभी भी मदद तो करेगा ही करेगा, कभी ना कभी तो आपको मदद करेगा ही करेगा। जैसे अभी पुराना क्वेश्चन जो बच्चे भी ध्यान से पढ़े होंगे वो बच्चे ये क्वेश्चन तो भाई चुटकी बजा के कर लेंगे। क्यों? क्योंकि मैंने आपको बताया था कि भाई जब भी कभी आप मरम्मत कराते हैं तो मरम्मत का पैसा भी क्रय मूल्य में ही जुड़ता है। ओके, तो देखो तीन हज़ार रुपये में खरीदा, खरीदा कितने में? तीन हज़ार रुपये में। कितने में? तीन हज़ार रुपये में। फिर उसने तीन सौ रुपये और लागत लगाई, तो टोटल क्रय मूल्य कितना हो गया? टोटल क्रय मूल्य कितना हो गया बताओ? तीन हज़ार प्लस तीन सौ यानी कितना? तीन हज़ार तीन सौ रुपये। बोलो हाँ या ना? अगर तीन हज़ार तीन सौ रुपये आपका लागत मूल्य हो गया बच्चा, तो और उसके बाद उसने बेचा कितने में, तो इसका विक्रय मूल्य कितना है? विक्रय मूल्य इसने किया कितने में? पैंतीस सौ रुपये में। तो भाई देखो बेचा कितने में? पैंतीस सौ रुपये में। खरीदा कितने में? तैंतीस सौ में। तो लाभ ही तो होगा ना यार, कितने का लाभ होगा बताओ जल्दी से। दो सौ रुपये का, उसमें कहने वाली बात ही नहीं है, उसमें कहने वाली बात ही नहीं है यार। तो सी वाला ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, तो मेरे ख्याल से आप लोगों ने ये क्वेश्चंस बहुत ही प्यार से एंजॉय किए होंगे। अब ये वीडियो चूँकि तीस मिनट के ऊपर जाने वाली है, इसलिए हम लोग क्या करेंगे, क्या करें, इस वीडियो को और लंबी करें कि इसी पे ब्रेक कर दें, बताओ कमेंट करके बोलो जल्दी से, बोलो बोलो बोलो। ऐसे ही जब आप बोलते रहते हो, अपना कमेंट ऐड करते रहते हो, तो पढ़ने और पढ़ाने का मज़ा ही कुछ और होता है। ओके बच्चा पार्टी, तो मुझे ऐसा लगता है यार ये 2018 का ये जो क्वेश्चन था ना, ये क्वेश्चन तो आपने बिल्कुल कर डाला होगा, तुरंत के तुरंत ही निपटा दिया होगा। कुछ बच्चों ने तो पेन भी नहीं चलाई होगी मेरे ख्याल से। ओके, तो चलो ठीक है, अब हम लोग लेते हैं अगला क्वेश्चन। ओके बच्चा, चलो। तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है बच्चा पार्टी, ये भी इस क्वेश्चन को देखिए तो ध्यान से पढ़िए तो क्या कह रहा है ये क्वेश्चन। ये क्वेश्चन कह रहा है कि एक व्यापारी बाल पेन पंद्रह रुपए में प्रत्येक या दस रुपए का एक पैकेट, ठीक है, दस रुपए या दस का, सॉरी दस का एक पैकेट एक सौ बीस रुपए में बेचता है। यदि अनीसा बाईस बाल पेन खरीद लेती तो उसे कितना मूल्य देना पड़ेगा। अब देखो ध्यान से, अगर कोई फुटकर में पेन खरीदता है, फुटकर का मतलब एक पेन खरीदता है तो एक पेन का उसको पंद्रह रुपये देना पड़ता है। कितना? पंद्रह रुपये देना पड़ता है। अगर कोई दस का पैकेट ही खरीद लेता है, यानी दस पेन का, दस पेन का अगर कोई पैकेट ही खरीद ले, क्या खरीद ले, दस पेन का पैकेट ही खरीद ले तो उसको एक सौ बीस रुपये देना पड़ेगा। अब देखो अनीसा ने खरीदा कितना है, अनीसा ने बाईस पेन खरीदी है। बाईस पेन का मतलब ये हो गया दो पैकेट, दो पैकेट प्लस दो पेन। तो भाई दो पैकेट की कीमत कितनी हो गई, दो गुणे एक सौ बीस प्लस दो पेन की कीमत कितनी हो गई, दो गुणे पंद्रह। तो देखो एक सौ बीस दूना दो सौ चालीस प्लस पंद्रह दूना तीस, यानी कि कितना, दो सौ सत्तर रुपये। कितना, दो सौ सत्तर रुपये। तो भाई ये क्वेश्चन तो बिल्कुल लल्लू छाप था। और देख रहे हो ऐसे क्वेश्चन 2014 में पूछे गए थे। क्या तो भैया अगर हम तो 2014 में होते तब तो भैया आराम से पास हो गए होते ऐसे क्वेश्चंस को छाप करके, है ना, क्योंकि ये क्वेश्चन इतने सिंपल हैं। तो हाँ यार ऐसे सिंपल क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, ठीक है। तो सी वे, सी वाले में कितना हो जाएगा, सी वाले में आपका 270 करेक्ट आंसर है। ओके, तो मेरे ख्याल से आप लोगों में से तो सारे जनों ने ये क्वेश्चन कर लिया होगा। ओके बच्चा, तो चलो अब हम लोग लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ओके चलो अब फिर से देखो, अभी स्टार्टिंग में हम लोगों ने जो कुछ भी अपना अपना कॉन्सेप्ट बिल्डअप किया, यानी कि वो कॉन्सेप्ट बनाया, उसके आधार पे तो ये क्वेश्चन बहुत ही लल्लू छाप है। 2013 में पूछा गया क्वेश्चन, पढ़ो ध्यान से क्या कह रहा है कि एक व्यक्ति ने एक साइकिल बारह सौ रुपये में खरीद कर पंद्रह सौ रुपये में बेच दी, तो भाई प्रतिशत लाभ बताओ, तो लाभ कितने का हुआ? 300 का प्रतिशत लाभ कितने का होगा? 300 गुणे सौ बटे क्रय मूल्य यानी कि 1200। तो ये काटा, ये काटा, ये काटा, ये काटा, तीन एक अन्य तीन, तीन चौके बारह, और चार से काटोगे तो पच्चीस चौका सौ यानी पच्चीस प्रतिशत लाभ। अब इतना सिंपल क्वेश्चन कौन सॉल्व करे यार, कितना आएगा? पच्चीस परसेंट आ जाएगा। तो देख रहे हो 2013 में इतना लल्लू छाप क्वेश्चन आता था कि आप तो अब जिस लेवल की तुम्हारी तैयारी हो चुकी है और मैं तुम्हें पढ़ा चुका हूँ, इस लेवल पे तो तुम यार ऐसे क्वेश्चंस के बिल्कुल मुंहजबानी आंसर दे सकते हो। बोलो हाँ या ना? पक्का? तो चलो ठीक है, अगर ऐसी बात है तो चलो नेक्स्ट वाले क्वेश्चन का आप जवाब दे दो, अब की बार आप ही दे दो। ओके चलो बच्चा पार्टी। अब देखो अभी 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 हमने इस टाइप का क्वेश्चन किया था और फिर 2013 में ऐसा क्वेश्चन पूछ लिया। शर्म नहीं आती है इन नवोदय विद्यालय वालों को कि भाई ऐसे क्वेश्चन क्यों पूछ लेते हो जो बार बार एक ही कॉन्सेप्ट पे हो। देखो एक दुकानदार बाल पेन बारह रुपए का या दस बाल पेन का एक पैकेट सौ रुपये में देता है, यानी वही बात है कि अगर आप खोलते में लेंगे यानी एक एक बॉल पेन करके लेंगे तो आपको बारह रुपये में पड़ेगी, अगर दस का पूरा पैकेट ही खरीद लेते हैं तो भाई सौ रुपये में पड़ेगा। अब एक श्रीमती स्वाति जी हैं, उन्होंने क्या किया कि चौबीस बाल पेन खरीदी तो उनका क्रय मूल्य कितना होगा। तो इधर देखो चौबीस बाल पेन का मतलब क्या हुआ, चौबीस बाल पेन का मतलब हुआ दो पैकेट, दो पैकेट और प्लस में, प्लस में चार पेन, चार पेन, तो दो पैकेट की कीमत कितनी हो जाएगी, सौ गुणे दो, और चार पेन जो कि खुले में लिया है उसने तो बारह के हिसाब से कितना हो जाएगा, इसका हो गया दो सौ और इसका हो गया अड़तालीस, तो बारह दो सौ प्लस अड़तालीस कितना हो गया, दो सौ अड़तालीस रुपये। कितने हो गए, दो सौ अड़तालीस रुपये। तो it was a too simple question, दो सौ अड़तालीस यानी कि सी वाला ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। ओके बच्चा पार्टी, सी वाला आपका बिल्कुल करेक्ट है, है ना। तो यार इतना सिंपल क्वेश्चन नहीं पूछना चाहिए मेरे ख्याल से बच्चों से, क्योंकि भाई ऐसे बच्चे तो हमारे जो नवोदय विद्यालय की जो तैयारी करने वाले हमारे Desi Kaksha के बच्चे हैं यार, वो तो यार इस क्वेश्चन को देखते ही सॉल्व कर देंगे, उसको तो पेन तो ही पेन ही नहीं उठाना पड़ेगा। ओके, तो अगर पक्का अगर आपको पेन नहीं उठाना पड़ रहा है तो आप कमेंट करो, कमेंट करके बताओ भैया हमने पेन ही नहीं उठाई और सॉल्व कर दिया, मन में ही सॉल्व कर दिया। ओके, तो हमें भी मज़ा आ जाएगा। चलो ठीक है बच्चा पार्टी, अब लेते हैं हम लोग अगला क्वेश्चन। ओके चलो, चलो तो अब इस क्वेश्चन को जो कि 2012 में आया हुआ क्वेश्चन है डियर, इसको आप बहुत ही अच्छे से पहले पढ़िए, बहुत ही ध्यान से पढ़िए। और ये क्वेश्चन थोड़ा सा अच्छा है, थोड़ा सा, बहुत अच्छा तो नहीं कहेंगे, लेकिन हाँ थोड़ा सा अच्छा है। अगर आप दिमाग लगाओगे तो फटाफट से कर ले जाओगे, उसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं होगी। ओके, आओ पढ़ते हैं। एक सब्जी वाले ने 80 संतरे तीन रुपये प्रति संतरा के हिसाब से खरीदे। उसने उसे दस रुपये संतरे, अच्छा हाँ, उसने ना उनमें से, उनमें से उसने दस संतरे उसने क्या किए, भिखारियों में बांट दिए भाई, मुफ्त में, वो भी मुफ्त में बांट दिए। और शेष संतरों को चार रुपये प्रति संतरे के भाव से बेच दिया। तो उसका प्रतिशत लाभ कितना होगा? तो देखो बहुत ही ध्यान से देखो कि अस्सी संतरे तीन रुपये प्रति संतरा के हिसाब से, तो ये बताओ कुल संतरों की, यहाँ पे पहले निकालो कुल संतरों, कुल संतरों का क्रय मूल्य, कुल संतरों का क्रय मूल्य कितना होगा ये बताओ। अस्सी संतरे थे, एक संतरा तीन रुपए का था, तो कितना हो गया दो सौ चालीस रुपए का उसने संतरा खरीद लिया। अब देखो दस संतरे तो उसने भिखारियों में बांट दिए, यानी कि अस्सी संतरा में से दस संतरा घटा दो, कितना बचा, सत्तर संतरा बचा। अब इस सत्तर संतरे को उसने क्या किया, चार रुपए प्रति संतरे के हिसाब से बेचा, यानी विक्रय मूल्य, यानी कि विक्रय मूल्य कितना होगा बच्चा पार्टी, सत्तर संतरे को चार रुपए के हिसाब से कितना हो जाएगा, सात चौके अट्ठाईस, यानी कि दो सौ अस्सी रुपये। अब देखो ध्यान से देखो, ध्यान से देखो, ध्यान से देखो, मैं पेन भी चेंज कर दे रहा हूँ, पेन भी बढ़िया ले ले रहा हूँ, मस्त हरी हरी। ये देखो दो सौ चालीस रुपये में खरीदा था, दो सौ अस्सी रुपये में बेचा। बोलो बोलो फायदा हुआ कि घाटा? लाभ हुआ भाई, लाभ। कितने का लाभ हुआ, घटा लो, दो सौ अस्सी माइनस दो सौ चालीस कितना हो जाएगा, चालीस रुपए का लाभ हो गया बंदे को। तो भाई प्रतिशत लाभ भी निकाल लो, प्रतिशत लाभ बराबर क्या होता है, लाभ यानी कि चालीस गुणे सौ बटे क्रय मूल्य। क्रय मूल्य का मतलब खरीदा गया, खरीदा का मतलब दो सौ चालीस। देखो कितना हो गया, एक जीरो यहाँ से, एक जीरो यहाँ से, चार एक करने चार, चार अठे कितना, चार अठे बत, चार से काटोगे, रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, टेक्निकली क्राइम हो रहा था। चार एक करने चार और चार छंग चौबीस, चार छंग चौबीस छः, दो से काटो दो तिया छः, दो पचास, यानी कि आपका आया पचास बटे तीन प्रतिशत लाभ। ऐसा कोई ऑप्शन है नहीं, तो तीन से पचास में भाग लगा दो। चलो लगाओ, तीन सोलह बार ले जाओगे तो सोलह तिया अड़तालीस, यहाँ दो आ जाएगा, यानी सोलह सही दो बटा तीन प्रतिशत, सोलह सही दो बटा तीन प्रतिशत क्या लाभ, सोलह सही दो बटा तीन प्रतिशत लाभ। ऐसा है क्या? ये है बी वाला ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। तो यार इसमें देखो, इसमें देखो, इस क्वेश्चन से हमको सीखना क्या है, बस ये बात तुम जानो। इस क्वेश्चन से बच्चा पार्टी हमको ये सीखना है कि कभी भी चाहे वो भिखारियों में बांट दिया जाए, चाहे वो किसी को दान दे दिया जाए, वो भी क्रय मूल्य में जुड़ा रहेगा। और जब आप विक्रय मूल्य निकालने लगिएगा तो जितना उसने दान दिया था उसको बाहर निकालने के बाद बचे हुए संतरों पर ही दाम लगाइएगा। नहीं तो कुछ लोग क्या करेंगे, अस्सी रुपए का तीन के हिसाब से खरीदा और अस्सी संतरा को ही वो चार के हिसाब से बेच देंगे, तो उनका हो जाएगा तीन सौ बीस, वो आप गलत कर देंगे। तो यहाँ पे ध्यान से देखिए कि दस संतरे उसने जो ये बांटे हैं, ये दस संतरे आप अस्सी में से निकाल दीजिए। जब निकाल देंगे तो सत्तर संतरे ही बिक्री होगी, दस है ना, सत्तर संतरों की ही बिक्री होगी, जिसको उस-, उसने कितने में, जिसको उसने चार रुपए के हिसाब से बेचा है। तो ये बात आप ध्यान में रखिएगा, तो आपसे गलती बिल्कुल नहीं होगी। ओके बच्चा, हाँ तो चलो फिर मुझे ऐसा लगता है कि आप ये क्वेश्चन बिल्कुल एंजॉय किए होंगे। आपको ये क्वेश्चन कैसा लगा बिल्कुल कमेंट करके बताइए। ओके बच्चा, चलो अब हम लोग लेते हैं अगला क्वेश्चन, और अब की बार आपको पहले सॉल्व करना रहेगा। ओके चलो चलो बच्चा पार्टी, अब हम लोग लेते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखिए कितना प्यारा क्वेश्चन है यार। क्या कह रहा है कि एक खिलौना साठ रुपए का खरीद कर पच्चीस प्रतिशत लाभ पर बेचा गया, तो खिलौने का विक्रय मूल्य क्या होगा? अरे यार साठ रुपए का था, साठ रुपए का पच्चीस प्रतिशत निकाल लो, कितना हो जाएगा? पच्चीस इक्यानवे पच्चीस, पच्चीस चौका सौ, चार इक्यानवे चार और पंद्रह चौके साठ, यानी कि पंद्रह रुपए क्या ले लिया, पंद्रह रुपए लाभ ले लिया। तो भाई साठ रुपए का था और पंद्रह रुपए लाभ ले लिया, तो कितने का हो गया? पचहत्तर रुपए का। बोलो हाँ या ना बच्चा पार्टी। इतना सिंपल क्वेश्चन कौन सॉल्व करता है यार, दो हज़ार ग्यारह का आया हुआ क्वेश्चन है। ऐसे लल्लू छाप क्वेश्चन देख रहे हो, सी वाला ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, तो क्या इस क्वेश्चन में दम था? ये क्वेश्चन तो मैं, मुझे ऐसा लगता है कि हमारे बच्चे तो यार बिल्कुल बिना पेन उठाए ही सॉल्व कर दिए होंगे। ओके, तो हाँ बिल्कुल ऐसे ही अगर आपकी तैयारी ज़बरदस्त रहती है तो आपको कोई भी ऐसा बंदा नहीं है जो आपको हरा पाएगा। हरा पाएगा का मतलब कोई भी बंदा आपका सिलेक्शन नहीं रोक सकता। बस आप ऐसे ही पढ़ते रहिए। ओके बच्चा पार्टी, बिल्कुल। चलो लेते हैं अगला क्वेश्चन। हाँ तो डियर ये क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है और ये क्वेश्चन 2010 में आपसे पूछा गया था। आइए देखते हैं कि जवाहर नवोदय विद्यालय कक्षा छः की जो परीक्षा हुई थी उसमें 2010 में कैसा क्वेश्चन पूछा गया था। देखिए क्या कह रहा है कि एक रेडियो को 680 रुपये में बेचने पर दुकानदार को 120 रुपये का घाटा होता है और 120 रुपये का लाभ कमाने के लिए रेडियो को कितने में बेचना चाहिए। तो देखो ध्यान से कि जब उसने 680 रुपये में बेचा, क्या किया, बेचा, तो उसको कितने का घाटा लगा, 120 रुपये का घाटा लगा, 120 रुपये का घाटा लगा। तो ये बताओ मेरे बच्चे पार्टी कि अगर 120 रुपये का घाटा लगा तो उसकी वास्तविक कीमत यानी कि क्रय मूल्य क्या रहा होगा। तो भाई क्रय मूल्य बराबर क्या होता है, क्रय मूल्य बराबर होता है हानि प्लस विक्रय मूल्य। ये भी याद रखिएगा कि भाई हानि को विक्रय मूल्य में अगर जोड़ दिया जाए तो क्रय मूल्य मिल जाता है, यानी कि 680 प्लस 120, देखो कितना आएगा, यहाँ पे आ जाएगा आपका 800 रुपये। कितना आ जाएगा, 800 रुपये। ये 800 रुपये आपका क्या है, क्रय मूल्य है। अच्छा बच्चा ये बताओ कि आपका क्रय मूल्य है 800 रुपये, आपको 120 रुपये का फ़ायदा चाहिए तो आप कितने में बेचोगे सामान को? तो भैया हम तो क्या करेंगे, हम तो इसी में 120 जोड़ देंगे और आ जाएगा कितना, 920 रुपया। यानी कि अगर हम सामान को 920 रुपये में बेच दें तो हमको 120 रुपये का ना फ़ायदा हो जाएगा। तो यानी कि, यानी कि हमारा आंसर आ चुका है कितना, 920 रुपये। यानी डी वाला ऑप्शन डियर आपका बिल्कुल करेक्ट था, है नी। तो ऐसे ही हम लोग बहुत अच्छे अच्छे और प्यारे प्यारे क्वेश्चन करते रहेंगे डियर। आप ऐसे ही बिल्कुल बने रहिए और ऐसे ही आप मैथमेटिक्स की इस क्लास को, जो कि नवोदय विद्यालय की तैयारी Desi Kaksha पे चल रही है, आप ऐसे ही प्रॉपर डेली की क्लास को एंजॉय करते रहें। ओके बच्चा, चलो अब हम लोग क्या करते हैं, अब हम लोग लेते हैं अगला क्वेश्चन। ओके चलो।
अब देखो अगला जो क्वेश्चन है डियर वो आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। अब देखो यार होता क्या है कि जब आप कुछ कॉन्सेप्ट सीख लेते हो ना तो वही कॉन्सेप्ट बार बार आपसे घूम फिर कर वही कॉन्सेप्ट बार बार आपसे पूछे जाते हैं। अब जैसा इसी क्वेश्चन में देख लो, इस क्वेश्चन में देखो ध्यान से भाई, जो पुराने कॉन्सेप्ट हम लोगों ने सीखे हैं उसी कॉन्सेप्ट को ये फिर से पूछ रहा है। क्या कह रहा है कि एक व्यक्ति ने पुरानी साइकिल 450 रुपये में खरीदी और उसकी मरम्मत पर 50 रुपये व्यय किए, यानी कि व्यय किए का मतलब खर्चा किया। यदि उसने पुरानी साइकिल 600 रुपये में बेची तो उसका लाभ बताओ। तो भाई देखो हुआ क्या था कि 450 रुपये की उसने साइकिल को खरीदा था। अब मैंने आपको क्या बोला था, मैंने आपसे ये बताया था कि भाई 50 रुपये या जितना भी रुपये मरम्मत पर खर्चा किया जाता है वो सारा का सारा पैसा किसमें जोड़ा जाता है, वो सारा का सारा पैसा क्रय मूल्य में ही जोड़ा जाता है। यानी कि वास्तव में उसने कितने में खरीदी साइकिल, पाँच सौ रुपये में। यानी ये पाँच सौ क्या है, ये पाँच सौ आपका क्रय मूल्य है। ओके, हाँ, और उसने देखो बेची कितने में, यहाँ देखो उसने बेची है छः सौ रुपये में, यानी कि विक्रय मूल्य बराबर छः सौ। तो अब देखो यहाँ पे विक्रय मूल्य ज़्यादा है, क्रय मूल्य कम है, यानी कि क्या होगा, लाभ होगा। और लाभ बराबर क्या होता है बच्चा, लाभ बराबर होता है विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य। तो विक्रय मूल्य कितना, 600, क्रय मूल्य कितना, 500, लाभ कितना हुआ, 100 रुपए का। तो भाई यार अब बार बार वही बातें हो रही हैं कि प्रतिशत लाभ बराबर क्या होता है, प्रतिशत लाभ बराबर लाभ यानी कि 100 और लाभ गुणे 100 बटे क्रय मूल्य। क्रय मूल्य कितना था बच्चा, पाँच सौ रुपये। चलो फटाफट से काट दो, ये गया ये गया, पाँच एक अन्ने पाँच, पाँच दूना दस, यानी कि बीस प्रतिशत का क्या हुआ, बीस प्रतिशत का लाभ हुआ। ओके बच्चा, तो यहाँ पे देखो कौन सा ऑप्शन सही है, बिल्कुल C for cat, C for cat, यानी सी वाला ऑप्शन अपना बिल्कुल करेक्ट है। ओके बच्चा, तो देख रहे हो ना कि इतने सिंपल सिंपल क्वेश्चन यार पूछे जाते हैं कि मतलब क्या ही कहा जाए। तो 2010 का ये क्वेश्चन था और वो भी नवोदय विद्यालय में पूछा गया। तो आप हमें कमेंट करके बताओ कि अगर आप कक्षा, अगर आप 2010 में पेपर दिए होते तो आप ये क्वेश्चन लगा लेते कि नहीं लगा लेते, पहले ये बताओ फटाक से, फटाफट से हमें बोल दो, फटाफट से हमें बोल दो।
चलो अब हम आते हैं अगले क्वेश्चन पे डियर, और इस क्वेश्चन को, इस क्वेश्चन को आप सबसे पहले अपना बेस्ट ट्राई करेंगे। ओके, जब आप अपना बेस्ट ट्राई कर लें फिर आप हमसे बताइए कि भैया हमसे तो ये क्वेश्चन लग गया यार, हमसे तो ये क्वेश्चन लग गया। चलो फटाफट से ट्राई मारो, ट्राई मारो फटाफट से और हमको बताओ कि आंसर कितना आया। ओके चलो फटाफट से ट्राई मारो, फटाफट से। हाँ तो बच्चा पार्टी, ये क्वेश्चन जो आपसे पूछा जा रहा है ये 2009 का क्वेश्चन है। ओके, 2009 का क्वेश्चन मतलब समझ रहे हैं, ये जब मैं, मैंने जब नवोदय विद्यालय का पेपर दिया था, यानी कि 2009 में मेरा सिलेक्शन हुआ था। ओके डियर, तो 2009 में ये क्वेश्चन पूछा गया था। It was a very simple question. देख रहे हो हम लोगों के समय में बहुत लल्लू छाप क्वेश्चन आते थे, अभी आप लोगों के टाइम में थोड़ा सा अच्छे क्वेश्चन आने लगे हैं यार। अच्छे क्वेश्चन का मतलब ऐसे क्वेश्चन जिन पे थोड़ा सा मेहनत की ज़रूरत होती है। इसीलिए हम आपसे कहते हैं कि भाई अब कंपटीशन ज़्यादा हो गया है, इसलिए अब आपको मेहनत ज़्यादा करनी चाहिए। तो पहले जो सिलेक्शन बहुत लल्लू छाप क्वेश्चन पे हो जाते थे, अब वो लल्लू छाप क्वेश्चन आना ही बंद हो गए हैं। अब देख लीजिए यही 2009 का क्वेश्चन है और कितना सिंपल क्वेश्चन है। देखो एक घड़ी 250 रुपये में खरीद कर 16% लाभ पर बेची जाती है, तो विक्रय मूल्य क्या होगा? तो भाई ये क्वेश्चन लाभ और हानि का तो कम, लेकिन प्रतिशत का ज़्यादा दिख रहा है। क्यों भैया? इसलिए क्योंकि देखो 250 रुपये में खरीदी गई और इसका 16% लाभ लिया गया, तो 16% का मतलब सोलह बटे सौ, यहाँ से काटो पच्चीस इकन्ने पच्चीस और पच्चीस चौका सौ, चार इकन्ने चार, चार चौके सोलह, यानी कि दस चौके कितना होता है, चालीस रुपये लाभ लेकर बेच दिया गया। अब ये बताओ जरा कि ढाई सौ की वस्तु थी और चालीस रुपये इस पर लाभ ले लिया उसने, तो बेचा कितने में होगा? दो सौ नब्बे रुपये में यार। इतना सिंपल क्वेश्चन, दो सौ नब्बे रुपये में ही तो बेचा होगा उसने। तो देखो इसमें कितना सिंपल क्वेश्चन था, 2009 वगैरह में कितने सिंपल क्वेश्चन आते थे। अगर आप वास्तव में देखें कि भाई दो उन्नीस है ना, इक्कीस का क्वेश्चन, अभी जो लास्ट ईयर का क्वेश्चन था 21 और 22 का क्वेश्चन, उसकी कंपैरिजन में 2019 अरे 2009 के क्वेश्चन को देखोगे तो बहुत सिंपल थे। इसीलिए हम कहते हैं कि भाई अब के बच्चे जितने स्मार्ट हैं, क्वेश्चन भी उतने स्मार्ट आने लगे हैं, इसलिए आपको मेहनत और स्मार्टली करनी पड़ेगी। ओके बच्चा पार्टी, तो चलो अब ये हमारा लास्ट क्वेश्चन था। अब हम आगे आपको क्या कहेंगे, अब हम आपको कहेंगे thank you बच्चा पार्टी, इतनी देर तक आप हमारे साथ में लगे रहे और ज़बरदस्त आपने कॉपरेट किया, ढेर सारे आपने कमेंट भी करे। ऐसे ही आप लगे रहो बच्चा, आपका सिलेक्शन 101% पक्का है। ओके बच्चा, तो आप ऐसे ही जहाँ कहीं भी रहें बिल्कुल ऐसे ही मुस्कुराते रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें और व्यस्त रहें और ऐसे ही अपनी पढ़ाई को और अच्छे से करते रहें। Okay, love you, take care, bye bye, good night to all of you and finally जय हिंद।